आप लाइनों और कोणों के उदाहरण लगभग हर जगह देख सकते हैं। यह उन्हें जानना महत्वपूर्ण है क्योंकि हवाई जहाज़ की पंखों पर कोण की गणना से लेकर उसे कुशलतापूर्वक उड़ने की अनुमति देने तक, या कार के सामने के कोण को विकसित करके हवा की प्रतिरोध को कम करना, या सुनिश्चित करने के लिए कि एक पुल के बांधों पर सही कोण होने के लिए वज़न व योजना बनाई गई है। लगभग सब कुछ मनुष्य ने रेखाओं और कोणों की समझ से हासिल किया है। उनके साथ काम करने के लिए हमें पहले कुछ शब्दावली को समझने की आवश्यकता है। कल्पना करिए कि मैं जेम्स, फिदेल और माया के बगल में एक सीधी लाइन में खड़ा हूँ। जेम्स और फिदेल के बीच की लाइन, जिसे दो अंत सिंधुओं से चिन्हित किया गया है, को खंड कहते हैं। यह खंड पूरी लाइन का हिस्सा है जो मेरे नीचे और माया के बीन बिंदुओं को जोड़ता है। यदि तीन या अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हैं तो हम कहते हैं कि वे सहारेखी हैं तो हम सभी चार सहरेखी बिंदुओं पर खड़े हैं। लेकिन अगर लड़के लाइन से हट जाते हैं तो ये चार बिंदु अक्षरेखीय नहीं रहते। ऐसे। एक किरण एक ऐसी रेखा है जिसका एक ही अंतिम बिंदु होता है और ये एक दिशा में फैलता है। यह एक खंड के विपरीत होता है जो दो अंतिम बिंदुओं वाली रेखा होती है। इस घड़ी का मिनट और घंटे का सुई दोनों किरणें हैं। उनके बीच की दूरी कोण है, कोणों को डिग्री में मापा जाता है। हालाँकि हम आमतौर पर कोणों को विपरीत या घड़ी की दिशा में मापते हैं। तो चलिए हमारी घड़ी को पीछे ले चलते हैं। एक पूरे वृत्त में 360 डिग्री होती है। हम शून्य डिग्री से शुरू करते हैं। यदि मिनट का कांटा चौथाई घूमता है तो वह 90 डिग्री चला जाता है। यदि मिनट का कांटा आधा घूमता है तो वह 180 डिग्री चला जाता है। अगर ये तीन चौथाई चक्कर लेता है तो यह 270 डिग्री चला जाएगा। और यदि यह पूरी तरह घूम जाता है तो यह तीन सौ साठ डिग्री चला जाएगा और हम वापस जहाँ शुरू किया था वहाँ होंगे। निम्नलिखित कुछ सामान्य नाम हैं जिन्हें कोणों को उनके आकारों के आधार पर दिया जाता है। एक नुकीला कोण कोई ऐसा कोण है जो ज़ीरो और नब्बे डिग्री के बीच होता है। एक सही कोण वह है जो ठीक नब्बे डिग्री होता है। एक अठक कोण वह होता है जो नब्बे और 180 डिग्री के बीच में होता है। एक सीधा कोण वह होता है जो ठीक 180 डिग्री मापता है। एक प्रतिबिंब कोण कोई भी कोण होता है जो 180 से 360 डिग्री के बीच होता है। हमने जो शब्द देखे वे कोणों पर लागू होते हैं जब हम एक ही कोण को देखते हैं। निम्नलिखित शब्द कोणों की जोड़ी के बीच संबंधों के लिए हैं। जेम्स और फिदेल ने मिलकर एक पिज्जा खरीदा है। जेम्स ने खुद के लिए एक टुकड़ा काट लिया है और एक अन्य फिदेल के लिए।
हम ऐसा लगता है कि वह थोड़ा लालची हो रहा है।
जब दो कोण सीधे एक दूसरे के बगल में होते हैं, जैसे कि ये, हम कहते हैं कि वे सटीक हैं।
जब दो सटीक कोण मिलकर 180 डिग्री बनाते हैं या पूरे वृत्त के आधे, फिर हम कहते हैं कि कोण पूरक हैं। माया और मैंने फैसला किया कि हम पिज्जा का एक चौथाई हिस्सा हमारे बीच बांटें। एक वृत्त का एक चौथाई हिस्सा 90 डिग्री एक समकोण बनाता है। हम इस तिमाही को हमारे बीच कैसे भी विभाजित करें, संयुक्त कुल योगदान हमेशा 90 डिग्री ही रहेगा। हम कहते हैं कि दो कोण जो 90 डिग्री के बराबर होते हैं, वे परिपूरक होते हैं। यहाँ एक और उदाहरण है। यदि जेम्स ने पिज्जा को इस तरह चार टुकड़ों में काटने का निर्णय किया होता, फिर दो स्लाइस ले लेता। शेष दोनों टुकड़ों में से प्रत्येक बड़ा है। ना, वे दोनों बिल्कुल समान हैं, क्योंकि जेम्स ने पिज्जा के बीच से सीधे काट दिया। जब कोण दो रेखाओं के पार करने से बनते हैं तो हम कहते हैं कि कोण सीधे आमने सामने हैं। सीधे आमने सामने के कोण हमेशा बराबर होते हैं।
यह एक सीधी रेखा है।
यदि कोई अन्य रेखा इस रेखा को 90 डिग्री पर पार करती है तो हम कहते हैं कि ये रेखाएँ लंबवत हैं। हम कहते हैं कि दो रेखाएँ पारलल होती हैं, अगर चाहे वे कितनी भी दूर बढ़ जाएँ, वे कभी नहीं मिलेंगी। उनके ढालें भी ठीक उसी तरह बनी रहेंगी। अगर हमने एक सीधी रेखा पेश की जो हमारी दो समानांतर रेखाओं को काटती है, तो हम इस रेखा को ट्रांसवर्सल कहेंगे। ठीक है, तो चलिए कुछ कोणों के साथ खेलते हैं। यहाँ दो और समानांतर रेखाएँ और एक ट्रांसवर्सल है। हम रेखाओं द्वारा बनाए गए कोणों को कुछ नाम देने की शुरुआत करेंगे। हम कोण ए और बी को सीधे एक दूसरे के खिलाफ होने के कारण सहपड़ कोण कहते हैं। जो दो कोण सीधे एक दूसरे के खिलाफ होते हैं, वे समीपस्थ कोण होते हैं। आप देखेंगे कि C और D, A और C और X और Z भी समीपस्थ कोण हैं। समीपस्थ कोण A और B को सीधी रेखा पर कोणों की जोड़ी के रूप में भी कहा जा सकता है, क्योंकि वे एक जोड़ी हैं। उनके कोण पूरक होते हैं क्योंकि वे मिलकर 180 डिग्री बनाते हैं, जिसे हम जानते हैं क्योंकि वे मिलकर एक सीधी रेखा बनाते हैं। तो हमारे पास सीधी रेखा पर समीपस्थ कोण हैं और वे मिलकर 180 डिग्री बनाते हैं। यह किसी भी जोड़ी के कोणों के लिए सच होता है जो एक सीधी रेखा बनाते हैं, और हम इसे रैखिक जोड़ी सिद्धांत कहते हैं। Angles ए और डी पर एक नज़र डालें। वे एक दूसरे के विपरीत होते हैं और दो रेखाओं द्वारा एक क्रॉस बनाते हैं। ज्यामिति में हम इन कोणों को लंबवत्तर कोण कहते हैं। खड़े विपरीत कोण हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो अगर आप जानते हैं कि कोण ए 100 डिग्री के बराबर है, तो आप तुरंत जानते हैं कि कोण डी भी 100 डिग्री के बराबर है। हम अब बाह्य आंतरिक पर नजर डालेंगे।
बंधन और वैकल्पिक कोण।
हमारे आरेख में हम कहते हैं कि कोण ए और वाई बाह्य कोण हैं। उनके बीच का संबंध यह है कि वे समांतर रेखाओं के बाहर पड़ते हैं, लेकिन संतरण की एक ही ओर। इस बयान से आप ध्यान देंगे कि कोण बी और जेड भी बाह्य कोण हैं। तो हमें बाहरी कोणों की पहचान करने में कैसे मदद मिलती है? बाह्य कोण हमेशा 180 डिग्री तक जोड़ते हैं। वे पूरक हैं। तो यदि कोण ए का मान 100 डिग्री है तो आप जानते हैं कि कोण वाई का मान 80 डिग्री होगा। जैसा कि आप उम्मीद करते हैं, आंतरिक कोण बाह्य कोणों के विपरीत होते हैं और समानांतर रेखाओं के भीतर या बीच में स्थित हैं और ट्रांसवर्सल की एक ही ओर। हमारे आरेख में कोण सी और डब्ल्यू अंतरिक्षीय कोण हैं। कोण डी और एक्स भी अंतरिक्षीय कोण हैं। आंतरिक कोण बाह्य कोणों की तरह होते हैं, जो हमेशा 180 डिग्री तक जोड़ते हैं। तो यदि आपको कोण सी का मान पता है तो ये कोण डब्ल्यू का मान खोजना बहुत आसान होगा। अब संबंधित कोणों के लिए, जिनमें दो प्रकार होते हैं। पहले में प्रत्येक कोण एक समानांतर रेखा के नीचे स्थित होता है और दोनों ट्रांसवर्सल की एक ही ओर होते हैं। हमारे आरेख में इसके अनुरूप दो जोड़ी कोण हैं। वे कोण सी और वाई और कोण डी और जेड हैं। दूसरे प्रकार के समानांतर कोण में समरूप जोड़ी में प्रत्येक कोण समानांतर रेखाओं में से एक के ऊपर स्थित होता है और दोनों ट्रांसवर्सल की एक ही ओर होते हैं। तो कोण ए और डब्ल्यू और बी और एक्स भी समानांतर कोण हैं। संबद्ध कोण हमेशा बराबर होते हैं, इसलिए अगर सी 80 डिग्री है तो वाई 80 डिग्री होगा। एंड वाई 100 डिग्री है तो जेड भी 100 डिग्री होगा। हमारा अंतिम प्रकार का कोण वैकल्पिक कोण है। वैकल्पिक कोण समानांतर रेखाओं के बीच में होते हैं, लेकिन ट्रांसवर्सल की विपरीत ओर। तो हमारे आरेख में वैकल्पिक कोण कहाँ है? सी और एक्स वैकल्पिक कोण हैं, वैसे ही डी और डब्ल्यू। वैकल्पिक कोण हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो अब आपके पास समांतर रेखाओं और एक ट्रांसवर्सल के साथ समस्याओं को हल करने के लिए आवश्यक सभी जानकारी है। बस करना बाकी है प्रैक्टिस।